कपास से जुड़ी बड़ी खबर, सरकार ने अधिक लंबे रेशे वाले कपास के आयात पर कस्टम ड्यूटी से पूरी तरह छूट दे दी है, जबकि आयातित ब्लूबेरी, क्रेनबेरी और फ्रोजन टर्की के निर्दिष्ट उत्पादों पर शुल्क में कटौती की गई है। फाइनेंस मिनिस्ट्री से जारी नोटिफिकेशन में ब्लूबेरी और क्रेनबेरी पर इंपोर्ट ड्यूटी 30 फीसद से घटाकर कुछ मामलों में 10 फीसद तो कुछ में 5 फीसद कर दी गई है, लेकिन लंबे रेशे वाले कपास के आयात पर कस्टम ड्यूटी को पूरी तरह से शून्य कर दिया गया है। सरकार की तरफ से कहा गया है कि भारत में विरले ही पैदा होने वाली इन चीज़ों पर शुल्क में कटौती से अमेरिका को भारतीय बाजार में दस्तक देने में मदद मिलेगी और भारत में इन उत्पादों की कीमतें कम होंगी और इस कदम से डब्ल्यूटीओ का हिस्सा बनने वाले अन्य देशों को भी लाभ होगा। आपको बता दें कि सरकार ने लंबे रेशे वाली यानी 32 मिलीमीटर से लंबे कपास जो धुना या साफ ना किया गया हो उस पर इंपोर्ट ड्यूटी को घटाकर शून्य कर दिया गया है। इसके अलावा मंत्रालय ने यह भी कहा है कि कपास उद्योगों की चिंताओं को ध्यान में रखते हुए इस तरह का फैसला लिया गया है। यह फैसला कॉटन इंडस्ट्री की चिंताओं को ध्यान में रखने के साथ आयात नियमों को उनके हिसाब से ढालने की कोशिश की गई है ताकि आने वाले समय में इस क्षेत्र से शामिल लोगों को इसका फायदा मिल सके। Bureau report, market times TV.